हाय गाइज, नमस्ते। तो गाइज, यदि आपके भी अभी तक पाई की तरफ से KYC करने के लिए कोई भी इनविटेशन नहीं आया है या आपको कोई भी नोटिफिकेशन नहीं मिला है तो आपके 100% एक चीज़ की कमी है, वो है आपका जो अकाउंट वेरिफिकेशन है वो पूरा डन नहीं हुआ है। अब देखिए, अकाउंट वेरिफिकेशन में क्या है, फ़ोन वेरिफिकेशन और फेसबुक वेरिफिकेशन तो सब कर लेते हैं, ठीक है, और उसमें एक रहता है ईमेल वेरिफिकेशन। उसमें बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है, बहुत सारे लोग कर भी लेते हैं और बहुत सारे लोगों का ईमेल वेरिफिकेशन नहीं होता है। जब वो ईमेल वेरिफिकेशन पे क्लिक करते हैं और जब अपना ईमेल बॉक्स चेक करते हैं और वहाँ पर जो क्लिक हरा आता है लिखा हुआ उस पर क्लिक करते हैं तो वो क्रोम में रिडायरेक्ट होते हैं, उसके बाद वापस जीमेल में आ जाते हैं, मतलब वेरिफिकेशन होता ही नहीं है। तो उसका क्या कारण है, दो रीज़न उसके, वो मैं आज इस वीडियो में बताऊँगा आपको। तो पहला रीज़न तो देखिए, जब हम इसमें जाते हैं प्रोफाइल में, यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा ईमेल एड्रेस मैंने वेरीफाई कर लिया है। अगर आपके नहीं है तो यहाँ पर वेरीफाई आएगा। अब एक चीज़ ध्यान रखना, आपके ईमेल वेरिफिकेशन का जो वेरीफाई आएगा आपके, वो हर टाइम नहीं रहेगा, कभी-कभी आता है। जब आप माइन करते हो तो स्टार्ट करने के लिए कहता है तो उस टाइम पे आप वेरिफिकेशन कर लेना, ठीक है। ये बार-बार नहीं आता, कभी-कभी आता है। ये दिक्कत है इसमें ईमेल एड्रेस के वेरिफिकेशन में, और सबका रहता है, ठीक है। तो जैसे हम आपके सामने वेरीफाई करने के लिए कहेंगे ईमेल वेरिफिकेशन, तो आप वेरीफाई पे क्लिक करना, वहाँ पर अपना ईमेल एड्रेस डालना और स्टार्ट पे क्लिक कर देना। फिर उसके बाद में आपको जाना है अपने ईमेल बॉक्स में, ठीक। जैसे आप ईमेल बॉक्स में आओगे तो आपको ऐसा कुछ मैसेज मिलेगा, ठीक है, जिसमें वेरीफाई करने के लिए कहेगा और क्लिक here यहाँ पर जो लिखा है इस पर क्लिक करना आपको। अब देखिए, क्लिक करोगे तो आपकी दिक्कत है, तो क्या करना आपको, सबसे पहले तो आपकी जो ईमेल में ऐप लॉक लगा हुआ है उसको हटा देना। अब ये बात आपको मजाक लग रही होगी अभी, लेकिन ये सही है, आप करके देख लेना। जैसे आप अपनी ईमेल का ऐप लॉक हटाओगे और क्रोम का भी हटा लेना, क्योंकि क्रोम में रिडायरेक्ट करता है यहाँ से, वो वेरिफिकेशन हो जाएगा। पहली दिक्कत तो ये है बहुत सारे लोगों की, ठीक है। तो आपको ऐप लॉक हटा, हटा लेना है, एक तो ईमेल का और एक क्रोम का। दूसरी क्या चीज़ है, आपको जाना है, यहाँ पर थ्री लाइन दिख रही है, इस पे जाना है। थ्री लाइन में जाने के बाद में नीचे जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद में आपको यहाँ पर बहुत सारी ईमेल दिख जाएगी आपकी जो भी लॉगिन है, और ऊपर दिख रहा है जनरल सेटिंग, ठीक है। इस जनरल सेटिंग में जाना है, यहाँ से आपको, ठीक है, जनरल सेटिंग पे टैप करना है। जैसे आप जनरल सेटिंग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर पहुँच जाओगे और यहाँ से आप देखना नीचे नीचे आपको दिखेगा open web link in Gmail, देखो ये वाला, इसको आपको चालू कर देना है, ठीक है। ये इसको भी चालू करना जरूरी है क्योंकि ये फिर रिडायरेक्ट नहीं होता है जीमेल में से, इसलिए इसको भी चालू कर लेना। ये दो दिक्कत है, इन दो को आपको हटा लेना। उसके बाद में आपका मैं गारंटी देता हूँ सौ परसेंट ईमेल वेरिफिकेशन हो जाएगा। ये दो चीज़ कर लेना आप, पहला तो ऐप लॉक को उठा लेना और दूसरा चीज़ ये इसमें सेटिंग में जाके इसको सही कर लेना, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.